डियर स्टूडेंट, आज की यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। जो भी स्टूडेंट बीए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के हैं, जिनको आने वाले दिनों में इंग्लिश यानी कि अंग्रेजी का पेपर देना है, उनको ये वीडियो कंप्लीट ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैंने वो सारे क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं जो परीक्षा में बार बार पूछे जा रहे हैं। मतलब 2020 में भी आए, 21 में भी आए, 22 में, 23 में, 24 में आने वाले दिनों में भी आते रहेंगे, ठीक है। वो सारे क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं और साथ साथ में वो सारे क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किए जो इस बार आपके एग्जाम में आने वाले हैं, महत्वपूर्ण एग्जाम के नज़रिए से। तो कुल मिला के ये वीडियो आप लोगों के लिए रामबाण साबित होने वाली है। जो जो मैं क्वेश्चन बताऊंगा वो आप लोगों के लिए एकदम सटीक बैठेंगे, ठीक है। तो चलिए बिना देरी को वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं भाई, इंग्लिश सीरीज उठा लीजिए, क्वेश्चन बैंक उठा लीजिए, बुक उठा लीजिए, आपको बहुत सारे इंग्लिश में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। लेकिन आपके एग्जाम में कौन से आएंगे ये आपको तो पता है नहीं, और 100-200 क्वेश्चन रहते हैं क्वेश्चन बैंक सीरीज बुक में, तो क्या आप सभी प्रश्नों का उत्तर तैयार करके जा पाएंगे? नहीं जा पाएंगे। उनमें से कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो आ सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रूफ के तौर पर देख लीजिए, B A first year first semester, subject आपका अंग्रेजी है यानी कि इंग्लिश, और प्रश्न पत्र क्वेश्चन पेपर का नाम है English prose and writing skill. ये सब सारे क्वेश्चन मैंने पिछले साल के मॉडल पेपर को एनालिसिस करके उस हिसाब से तैयार किया है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। तो पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का कि what is the main feature of Tagore poem. ये रामबाण क्वेश्चन है। जो टैगोर जी हैं, रविन्द्रनाथ टैगोर जी, इनके जो पोएम इन्होंने कुछ इंग्लिश में इनके लेसन्स हैं, उन उस पोएम में इनके जो पोएम लिखा है इन्होंने, उसमें क्या विशेषता है वो आपको लिखना है, जो कि एक रामबाण साबित होगा। क्वेश्चन नोट कर लीजिए हंड्रेड परसेंट, ठीक है, नोट करिए। अगला क्वेश्चन है कि write on contribution of Nayantara Sahgal in English, यानी कि इंग्लिश जो है, मतलब कि इंग्लिश साहित्य जो है, इसमें क्या योगदान रहा है किसका, नयनतारा सहगल का, वो आपको लिखना है। जैसे कि मान लीजिए कबीरदास जी का हिंदी के क्षेत्र में क्या योगदान था, तुलसीदास का क्या योगदान था, उसी तरह क्वेश्चन है कि नयनतारा सहगल का आ, क्या योगदान है इंग्लिश में, इंग्लिश साहित्य में, ठीक है। तो ये भी आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये इसको हम रखेंगे अस्सी परसेंट, अस्सी परसेंट उम्मीद है प्रश्न फंसेगा, हंड्रेड परसेंट नहीं कहेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन कभी कभी नहीं भी आया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्हाट इज प्लॉट स्ट्रक्चर. ये क्वेश्चन आप सभी के लिए सत्तर प्रतिशत महत्वपूर्ण है, नोट कर सकते हैं इसको भी और इग्नोर भी कर सकते हैं। जो क्वेश्चन जिस हिसाब से आने के चांस हैं उस हिसाब से मैं आपको बता दे रहा हूँ, क्लियर कट जो बात करेंगे साफ सुथरा एग्जैक्ट करेंगे, हवा हवाई कोई नहीं करेंगे। आप लोगों को मालूम है कि आपका अपना चैनल success2u है, जो बात करते हैं, जो क्वेश्चन बताते हैं, उनके क्वेश्चन आने की नब्बे परसेंट उम्मीद रहती ही रहती है। अगला क्वेश्चन है कि व्हाट इज नैरेटिव स्ट्रक्चर. ये भी क्वेश्चन आप सभी के लिए अस्सी परसेंट इंपॉर्टेंट, हंड्रेड परसेंट नहीं कहेंगे, अस्सी परसेंट इंपॉर्टेंट है, अस्सी परसेंट एग्जाम में फंसने के चांस है।
अब अगला क्वेश्चन है कि ब्रीफली एक्सप्लेन मेमोयर, ठीक है। मेमोयर का मतलब आप लोग समझते क्या होता है? चलो कमेंट सेक्शन में बताइए क्या होता है, मैं आपको बता दूंगा, लेकिन आप बताइए अगर आपको मालूम है तो। मेमोयर को हिंदी में बोलते हैं संस्मरण। संस्मरण जो कि हिंदी में आपने पढ़ा होगा, जैसे कहानी, उपन्यास, नाटक, विधाएं रहती हैं, वैसे संस्मरण भी विधा है और ये इंग्लिश में पूछा जाता है मेमोयर के बारे में, जो कि आपके एग्जाम के लिए सत्तर प्रतिशत महत्वपूर्ण है। अगला को जो क्वेश्चन आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत होने जा रहा है ये हंड्रेड परसेंट वाला है। क्वेश्चन ये है कि व्हाट इज़ शॉर्ट स्टोरी, यानी कि जो छोटी कहानियाँ होती हैं उसके बारे में लिखना है। और ये क्वेश्चन हमेशा रिपीट होता है आज तक मेरी जानकारी के अनुसार, जो पिछले छः सात सालों का एक्सपीरियंस है, मैंने देखा है क्वेश्चन हमेशा इंग्लिश में पूछा गया है, तो इस बार भी आएगा, पूरी उम्मीद है, तो नोट कर लीजिए, ठीक है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, फिर से बोल रहा हूँ, नोट कर लीजिए तुरंत। और अगला क्वेश्चन भी आप सभी के लिए अस्सी परसेंट वाला ही है। क्वेश्चन है कि what is personal essay. Personal essay आप लोगों को मालूम होगा कि व्यक्तिगत निबंध होता है जो किसी आथर या लेखक के सेल्फ के जीवन पे, ठीक है, आधारित होता है। और ये क्वेश्चन हमेशा पूछे जाने वाला है, इसलिए इसको अस्सी परसेंट कैटेगरी में ज़रूर रखेंगे, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है पर्सनल एसे और फॉर्मल एसे, इनफॉर्मल एसे, ये सब क्वेश्चन कॉमन होते हैं। अगला क्वेश्चन कि what do you know about formal essay, यानी कि फॉर्मल एसे के बारे में आप क्या जानते हैं, ये भी क्वेश्चन आप सभी के लिए हंड्रेड परसेंट वाला है, नोट कर लीजिए, ठीक है। हंड्रेड परसेंट उम्मीद है फंसेगा प्रश्न, ठीक है, तो नोट जरूर कर लीजिएगा। और इन सभी क्वेश्चन का आंसर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसकी भी जानकारी हम आपको इसी वीडियो में बता देंगे कि इन सभी प्रश्नों का यानी क्वेश्चन का आंसर आपको कहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग जैसा कि देख ही पा रहे होंगे, write a note on periodical essay. Periodical essay का मतलब होता है आवधिक निबंध, ठीक है। और ये भी आप सभी के लिए रामबाण क्वेश्चन है, हमेशा रिपीट होता है, तो इसको भी हम हंड्रेड परसेंट वाले कैटेगरी में ही रखेंगे, ठीक है, नोट कर लीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि what do you mean by prose writing. रामबाण क्वेश्चन नोट करिए, हमेशा रिपीट होता है क्योंकि ये आपके प्रश्न पत्र का ही नाम है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, प्रश्न पत्र से जुड़े क्वेश्चन आ रहे हैं, प्रश्न पत्र के नाम से जुड़े क्वेश्चन आ रहे हैं, तो सिंपल सी बात हमेशा फंसेंगे ही फंसेंगे। नोट कर लीजिए तुरंत, रामबाण क्वेश्चन है। बाद में ये मत बोलिएगा कि सर आप बता देते तो हम तैयार कर लेते, तो ये चांस हम आपको देंगे नहीं। हंड्रेड परसेंट हमेशा रिपीट होने वाला क्वेश्चन है, तो नोट करिए तुरंत। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह, कह रहा है कि डिफाइन ऑटोबायोग्राफी। ऑटोबायोग्राफी आप लोग जानते हुए होंगे, ठीक है, और ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के लिए, ठीक है। और ऑटोबायोग्राफी का आप लोग मालूम है कि हिंदी में क्या बोलते हैं, आत्मकथा बोलते हैं, स्वयं की कथा, ठीक है। तो ये भी आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण और रामबाण क्वेश्चन है, ठीक है। ऑटोग्राफ बायोग्राफी आत्मकथा एक विधा है, ठीक है, और ये हमेशा क्वेश्चन पूछे जाने वाला क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट, इसको भी नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्हाट इज इमेजरी. ये भी क्वेश्चन हमेशा तो रिपीट नहीं होता, लेकिन अस्सी परसेंट उम्मीद प्रश्न फंसेगा, नोट कर सकते हैं इसको भी, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकता है ये वाला क्वेश्चन, ये वाले तो कम उम्मीद है लेकिन इस वाले पक्का है, ठीक है।
उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि what is an analogy. Analogy का मतलब होता है समानता, ठीक है। क्वेश्चन हमेशा तो रिपीट नहीं होता, लेकिन कुछ परीक्षाएँ ऐसी हुई जिसमें आया है, तो इसलिए इसको हम फिफ्टी फिफ्टी पे रखेंगे, मतलब क्वेश्चन आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है, ठीक है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। ध्यान से सुनेंगे जो जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ कि इनको आप एक नोटबुक लीजिए और उसमें नोट करते चलिए, ठीक है। और नोट करने के बाद इन सभी का उत्तर कहाँ पर मिलेगा उसकी जानकारी हम आपको दे देंगे और इन्हीं प्रश्नों का उत्तर तैयार कर लेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। बाकी और भी क्वेश्चन है, वो सारे क्वेश्चन और उसके आंसर वो भी आपको मिलेंगे, लेकिन इस वीडियो के माध्यम से जो जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि write a note on inversion, ठीक है। ये भी क्वेश्चन हमेशा नहीं फंसता, कभी कभार आता तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन कुछ परीक्षाओं में आया इसलिए मैंने इसमें रख लिया ताकि ये कहने का चांस न रह जाए एग्जाम में आए कि सर आपने तो बताया ही नहीं था, तो चांस नहीं दूंगा आप लोगों को कहने का, इसलिए मैंने इंक्लूड कर दिया इसको भी, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि write a short note on Chandu, रामबाण क्वेश्चन, ये आपके सिलेबस में एक लेसन है, उससे संबंधित क्वेश्चन है और ये प्रश्न फंसेगा हमेशा। हंड्रेड परसेंट शॉर्ट नोट लिखना यानी कि स्टोरी लिखना आपको चंदू पे, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न नोट करिए। अगला है कि write a brief summary of the essay the last leaf. एक निबंध है इंग्लिश में, बी ए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर एक निबंध है जिसका नाम है द लास्ट लीफ, उसी की आप लोगों को समरी बताना है, ठीक है। एक तरीके से बोल सकते हो, उसका व्याख्या करके आपको लिखना है कि इसमें बताया किस चीज़ के बारे में बताया गया, द लास्ट लीफ है क्या, ठीक है, जो कि एक एस्से है और एस्से में किस चीज़ के बारे में बताया गया उसको आपको डिटेल में सारांश लिखना है, समरी जिसको बोलते हैं, ठीक है। ये भी आप लोगों के लिए हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन है। द लास्ट लीफ जो कि निबंध है, इससे है, इससे संबंधित दो प्रश्न पूछे जाते हैं हमेशा और एक तो गारंटी के साथ आएगा, दो की उम्मीद करके चलिए, ठीक है, नोट कर लीजिए इसको भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is a what is a letter और रिजिग्नेशन लेटर, मतलब कि पत्र क्या है और रिजिग्नेशन लेटर क्या है। रिजिग्नेशन लेटर आपने देखा होगा, जो लोग नौकरी फिर रिजाइन दे देते हैं, यानी जिसको त्याग पत्र बोला जाता है हिंदी में, ठीक है। तो सिंपल सा पहले तो आपको पत्र पत्र के बारे में जानना है कि व्हाट इज़ लेटर, मतलब कि पत्र होता क्या है। तो पत्र फॉर्मल और इनफॉर्मल दो टाइप के होते हैं, इसके बारे में डिटेल में आप गूगल कर सकते हैं और पत्र के बारे में लिखना है। फिर आपको एक क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि रिजिग्नेशन लेटर क्या है, यानी कि जिसको त्याग पत्र बोलते हैं, इसकी दोनों की परिभाषा यानी कि एक्सप्लेनेशन तैयार कर लेना एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोनों को दोनों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि what is a blogging. Blogging नाम बहुत सारे कम स्टूडेंट जानते होंगे। ब्लॉगिंग का मतलब ये होता, सुन लीजिए, एक तो ब्लॉग आप लोग ने देखा होगा कि यूट्यूब पे वीडियो सब लोग देखते हैं, तो ब्लॉग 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 वो ब्लॉग ये है बी एल ओ जी, ये ब्लॉग वो है जो आ, हर कोई भी देखा होगा यूट्यूब पे आपने अपने घर की लाइफ स्टाइल दिखा रहा है, कहीं आ रहा है कहीं जा रहा है, क्या बन रहा है क्या कर रहा है, वो दिखाता रहता है कि हाँ ये मैं यहाँ गया, ये कर रहा हूँ, ऐसा है वैसा, तो वो हो गया ब्लॉग, उसको ब्लॉग बोलेंगे।
लेकिन उसी चीज़ को अगर लिखित भाषा में लिखा जाए तो उसको ब्लॉग बोलेंगे। मतलब कि जब आप कोई भी वेबसाइट देखते हैं, उस पर ओपन करते हैं, वहाँ पर मान लीजिए क्वेश्चन आंसर मिलते हैं, कुछ भी मिलता है तो लिखा होता है, तो उसको हम ब्लॉग बोलेंगे। वो एक इंसान के माध्यम से लिखा जाता है और उसको हम ब्लॉग बोलेंगे, ठीक है। तो समझ लीजिए इस प्रकार होता है ब्लॉग और ब्लॉग, ब्लॉग और ब्लॉग, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो ब्लॉग के बारे में क्वेश्चन आता है, व्लॉग के बारे में नहीं आता, ब्लॉग, ब्लॉग के बारे में आता है, जिसको ब्लॉगिंग बोलते हैं। महत्वपूर्ण प्रश्न है, नोट कर लीजिए, हमेशा आता है। अगला क्वेश्चन प्रस्तुत है कि व्हाट इज ईमेल राइटिंग, मतलब कि जो ईमेल लिखा जाता है वो राइटिंग, उसके बारे में लिखना है कि ईमेल राइटिंग होती क्या है, ठीक है। और ये भी क्वेश्चन हमेशा और कई बार परीक्षा में मतलब कि हमेशा रिपीट हुआ मेरी जानकारी के अनुसार, कभी कदार चाहना और हमेशा रिपीट हुआ, तो भी आप सभी के लिए हंड्रेड परसेंट वाला क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए, ये नाइन्टी परसेंट वाला है, ठीक है। तो इस प्रकार आपकी परीक्षा में प्रश्न देखने को मिलेंगे। इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको ना, ठीक है, नाइनटीन यानी कि उन्नीस क्वेश्चन बताए गए हैं और ये उन्नीस क्वेश्चन आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये क्वेश्चन पिछले वर्षों में रिपीट हुए हैं, वही मैं आपको बताया हूँ। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि सारे क्वेश्चन नहीं आएंगे, लेकिन मैं इतना आपको ज़रूर कहूँगा कि इसमें जो उन्नीस क्वेश्चन दिए गए हैं इनमें से सात से दस क्वेश्चन आपकी परीक्षा में ज़रूर आएंगे, ठीक है। अगर आप इन सभी प्रश्नों को उत्तर तैयार कर लेते, खास करके जो मैंने नाइन्टी परसेंट हंड्रेड परसेंट बताया है, तो आपको परीक्षा में ज़रूर सफलता मिलेगी, अच्छे काफ़ी नंबर आ सकते हैं, ठीक है। बाकी हमारी महासंग्राम वीडियो जाएगी तो उसमें इंग्लिश के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं, जितने आज तक पूछे गए वो होंगे और उसका आंसर होगा, जो कि आपको जल्दी वीडियो मिल जाएगी महासंग्राम और पीडीएफ से मिलेगी। और ये आपका अपना ही चैनल है तो सब्सक्राइब करके टेलीग्राम व्हाट्सअप से ज्वाइन हो जाइए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और वेबसाइट का भी लिंक मिल जाएगा जिसका नाम है डियर स्टूडेंट, उसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। इस पर आपको हर एक सब्जेक्ट की क्वेश्चन आंसर की पूरे की पूरी डिटेल मिलेगी इस मतलब कि वेबसाइट पे, ठीक है। चलिए, डियर स्टूडेंट डॉट इन है, ध्यान रखेंगे। हालांकि लिंक मिल जाएगी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। और मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।